नमस्कार दोस्तों, stock market manipulation, insider trading आखिर किस तरह से एक्सप्लॉइट किया जाता है Stock Market को कुछ लोगों के द्वारा, क्या बुरा असर पड़ता है Stock Market का लोगों पर और सोसाइटी पर। ये कुछ ऐसी चीजें हैं जिसके बारे में शायद ही मैंने लोगों को बात करते हुए सुना है, लेकिन ये चीजें बहुत कॉमन है। इसलिए आज के फाइनेंस के वीडियो में आइए जानते हैं Stock Market की डार्क साइड के बारे में। गलत मत समझना, आप में से बहुत से लोग Stock Market में पैसे इन्वेस्ट करते होंगे, मैं खुद भी करता हूं। तो Stock Market को एज अ कॉन्सेप्ट मैं गलत नहीं बता रहा हूं, लेकिन जो चीजें मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा वो आपको एक अलग नजरिए से सोचने पर मजबूर करेंगी और आप बेहतर डिसीजंस ले पाएंगे जब अगली बार आप Stock Market में पैसे इन्वेस्ट करें। तो आइए जानते हैं।
The Nifty is opening 70 points higher. Today we have hit a new all-time high.
The Sensex has hit the 50,000 mark.
Markets in fine fettle as we speak.
Sensex has climbed the 60,000 peak, its highest ever.
But are you like me, wondering how are the stock markets constantly soaring when the economy is actually going down?
So this is fickle money. This is money that can go out once again.
Stock market की आखिर जरूरत क्या है, क्यों एग्जिस्ट करता है Stock Market, क्या होगा अगर Stock Market नहीं होगा तो? इसके पीछे एक सिंपल रीजन है, बड़ी कंपनीज को बड़े प्रोजेक्ट्स करने के लिए पैसों की जरूरत होती है और इतने पैसों की जरूरत होती है कि इतना पैसा किसी भी एक सिंगल इंडिविजुअल के पास नहीं होता। तो Stock Market के द्वारा लोग कंपनीज में इन्वेस्ट कर सकते हैं अपने पैसे, जिससे कि कंपनीज को पैसे मिल पाए बड़े प्रोजेक्ट्स करने के लिए, नई इनोवेशंस करने के लिए, और लोगों को उसके बदले कंपनीज का कुछ हिस्सा मिल जाता है ओनरशिप का। इसका मतलब यह है कि कंपनी जब आने वाले टाइम में अच्छा प्रॉफिट कमाएगी तो उसका कुछ हिस्सा आपको भी मिल सकता है, लेकिन अगर कंपनी लॉस में जाएगी तो ये रिस्क आपने उठाया। तो ये बेसिक फंडा है Stock Market के पीछे। लेकिन Stock Market को अगर आप एक आम इंसान के पर्सपेक्टिव से देखोगे, एक आम इन्वेस्टर जो Stock Market में इन्वेस्ट करना चाहता है, मान लो आप हो वो इन्वेस्टर जो Stock Market में पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हो, आपके सामने ये ढेरों कंपनीज अवेलेबल हैं, किस कंपनी में आप पैसे इन्वेस्ट करोगे, आप क्या सोचकर पैसे इन्वेस्ट करोगे? यही सोच करना कि किस कंपनी से आपको सबसे ज्यादा प्रॉफिट मिल पाएगा, आप जो पैसा इन्वेस्ट करोगे सबसे ज्यादा रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट किस कंपनी में इन्वेस्ट करके मिल पाएगा, किस कंपनी पर आप अपनी बेट लगाओगे इस सट्टा बाजार में। अगर मैं आपसे कहूं मेरे पास सीक्रेट इंफॉर्मेशन है इस कंपनी एक्स के बारे में कि इस कंपनी को एक बड़ी फंडिंग मिलने वाली है जल्द ही, जिसकी वजह से इसका स्टॉक प्राइस आने वाले टाइम में ऊपर जाएगा बड़ी तेजी से, तो इस कंपनी एक्स में इन्वेस्ट कर लो आप पैसा। और ये सीक्रेट इंफॉर्मेशन मैं सिर्फ आपको ही दूं तो क्या और लोगों के लिए ये सट्टा बाजार थोड़ा अनफेयर नहीं होगा, क्योंकि उन्हें ये सीक्रेट इंफॉर्मेशन नहीं पता कि इस कंपनी के स्टॉक ऊपर जाने वाले हैं। यहां पर गेम आता है दोस्तों Insider Trading का। जनरली कहें तो Insider Trading का मतलब होता है प्रॉफिट कमाना कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन का इस्तेमाल करके जो इंफॉर्मेशन पब्लिक में अवेलेबल नहीं हो। अब ये इनसाइडर इंफॉर्मेशन किसी भी इनसाइडर के थ्रू पता चल सकती है जो कंपनी में कोई काम करने वाला एम्प्लॉय है, कोई कंपनी का एग्जीक्यूटिव है या कंपनी में काम करने वाला अकाउंटेंट है। अगर वो इस इंफॉर्मेशन का इस्तेमाल करके Stock Market में इन्वेस्ट करें तो ये अनफेयर होगा, Insider Trading होगी। और अगर वो ये इंफॉर्मेशन जाकर अपने किसी दोस्त को बता दें, आउटसाइडर को बता दें जो कंपनी में नहीं है, तो भी इसे Insider Trading कहलाया जाएगा। लेकिन हर केस में ये इनसाइडर इंफॉर्मेशन निकालना इलीगल नहीं होता। फॉर एग्जाम्पल, एक जर्नलिस्ट का एग्जाम्पल ले लो। जर्नलिस्ट अपनी इन्वेस्टिगेशन करने लग रहा है जिसके लिए वो एक कंपनी की इनसाइडर इंफॉर्मेशन निकाल रहा है, उसके अर्निंग्स डेटा को लेकर, उसके प्रॉफिट डेटा को लेकर जो पब्लिक में अवेलेबल नहीं है। ये करना लीगल है क्योंकि जर्नलिस्ट सिर्फ अपनी स्टोरी के लिए, अपने काम करने के लिए इस इनसाइडर इंफॉर्मेशन को निकाल रहा है। लेकिन एक जर्नलिस्ट को अगर ये इंफॉर्मेशन पता चली इन्वेस्टिगेशन करते वक्त कि इस कंपनी के अंदर ये अकाउंट्स कुछ ऐसे मैनेज हो रहे हैं जिससे कि ये प्रिडिक्ट किया जा सकता है इस कंपनी का स्टॉक ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा, और वो जर्नलिस्ट प्रॉफिट कमा लेता है इस इंफॉर्मेशन का इस्तेमाल करके, तो ये Insider Trading हुई। अब आप शायद सोचोगे दोस्तों कि कौन ये चेक कर रहा है कि अगर मेरा दोस्त इस कंपनी में काम कर रहा है और वो छुपके से मुझे ये इनसाइडर इंफॉर्मेशन बता दे जिसका इस्तेमाल करके मैं यहां पर प्रॉफिट कमा पाऊं, किसी को नहीं पता चलेगा। सही बात है, ये चीजें पता करनी काफी मुश्किल है और इसी रीजन की वजह से दोस्तों इस तरह की Stock Market Manipulation काफी कॉमन है, ना सिर्फ इंडिया में बल्कि बाकी दुनिया में भी। इनफैक्ट इतना ही नहीं, इस तरह की Stock Market Manipulation को प्रूफ करना कि ये क्राइम हुआ है यहां पर, यह भी बहुत मुश्किल है क्योंकि यहां पर काफी ग्रे एरिया भी आ जाता है। मान लो अगर आप कह दो कि मैंने तो ये इंफॉर्मेशन जब मैं बस में जा रहा था किसी और के कानों से सुनी थी जब वो एक दूसरे से बात करने लग रहे थे, तो मैंने खुद से कोशिश नहीं करी ये इंफॉर्मेशन पता करने की, लेकिन मैंने कहीं से सुन ली, तो ये तो इलीगल नहीं है ना कि मैंने कहीं से सुन ली ये इंफॉर्मेशन। अब इस तरह की चीज अगर कोई बड़ी कंपनी करेगी तो सोचकर देखो आम इन्वेस्टर्स के लिए चीज कितनी अनफेयर होगी। एक रियल लाइफ एग्जांपल से समझाता हूं। गोल्डमैन सैक्स का alleged aluminium scam.
The New York Times reporting over the weekend that Goldman Sachs is running a scheme to artificially inflate aluminum prices.
An aluminum warehouse controlled by Goldman Sachs holds the equivalent of a quarter of the annual North American demand for the metal, but only offloads or distributes a required minimum of 3,000 tons a day. No more, no less, whatever the demand.
तो हुआ क्या कि इस बैंक की एक ब्रांच एल्यूमिनियम प्रोडक्शन में भी इन्वॉल्व है। इन्होंने इस एल्यूमिनियम की सप्लाई को कंट्रोल करके रखा इस तरह से कि एल्यूमिनियम की जो डिमांड है वो बढ़ती रहे, एल्यूमिनियम का प्राइस बढ़ता रहे, और फिर जाकर ये एल्यूमिनियम के फ्यूचर्स में इन्वेस्टिंग करते हैं, जिससे कि Basically इन्हें पता है कि एल्यूमिनियम का जो फ्यूचर्स का प्राइस है वो ऊपर जाएगा। अच्छा, अब ये तो हुआ कि इनसाइडर्स कैसे इलीगली एक्सप्लॉइट कर सकते हैं Stock Market को, लेकिन अब देखते हैं कि लीगली जो डिसीजंस आम लोग लेते हैं Stock Market में जाकर, उससे क्या नेगेटिव कॉन्सिक्वेंस पड़ता है। जरा सोचकर देखिए, अगर आप Stock Market में पैसे इन्वेस्ट करने जाते हैं तो किस चीज के बारे में सोचते हैं? प्राइमरीली आप में से ज्यादातर लोग सिर्फ प्रॉफिट के बारे में सोचते हैं। इसका मतलब है कि बाकी चीजों को अक्सर इग्नोर कर दिया जाता है कि कंपनी जो करने लग रही है वो अच्छा काम कर रही है, कंपनी के अंदर जो इकोसिस्टम है वो अच्छा है या नहीं है, कंपनी का इंपैक्ट दुनिया पर क्या पड़ रहा है, अच्छा पड़ रहा है या नहीं पड़ रहा, इन चीजों को कंप्लीटली भुला दिया जाता है ज्यादातर लोगों के द्वारा। एग्जाम्पल से समझाता हूं। मान लो अगर एक कंपनी कॉस्ट कटिंग कर रही है और एम्प्लॉयज की सैलरी काट देती है, या फिर कुछ एम्प्लॉयज को फायर कर देती है और एम्प्लॉयज को Basically अच्छी सैलरी नहीं दी जाती, एक्सप्लॉइट किया जाता है एम्प्लॉयज को। अब ये करना कंपनी के प्रॉफिट्स के लिए तो अच्छी चीज है, कंपनी ज्यादा पैसे बचाएगी, ज्यादा प्रॉफिट बनेगा, और जो लोग कंपनी में इन्वेस्ट करने जा रहे हैं उन्हें तो सिर्फ प्रॉफिट दिखता है, तो वो तो कहेंगे भाई ये तो अच्छा हो रहा है हमारे लिए, हम तो यही चाहते हैं। इससे एक इंकरेजमेंट मिलेगी कंपनी को कि कंपनी अपने एम्प्लॉयज को और बुरी तरीके से ट्रीट करे या उन्हें कम सैलरी दे। सिमिलरली अगर एक कंपनी एनवायरमेंट के लिए हानिकारक है, मान लो हार्मफुल केमिकल्स का वो इस्तेमाल करती है अपने प्रोडक्ट्स को बनाने के लिए क्योंकि वो करना सस्ता पड़ता है, जिसकी वजह से ज्यादा प्रॉफिट मिल पाता है उस कंपनी को, या फिर अपने केमिकल एग्जॉस्ट को वो हमारी नदियों में रिलीज करती है क्योंकि उन केमिकल्स को प्रोसेस करना महंगा पड़ता है और प्रॉफिट कम हो जाएगा उसका, या फिर वो लिटरली हमारे आसपास गार्बेज डंप कर देती है क्योंकि गार्बेज को प्रोसेस करना महंगा पड़ता है, जो भी लीगल लिमिट्स के अंदर अलाउड है करना। तो ये तो दुनिया के लिए बहुत खतरनाक हुआ, लेकिन अंधाधुंध जो लोग उस कंपनी में इन्वेस्ट कर रहे हैं सिर्फ प्रॉफिट देखकर, वो इन चीजों को रियलाइज नहीं करेंगे। उन्हें तो सिर्फ अपना रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट चाहिए, जिससे कि एक बहुत बड़ा नेगेटिव कॉन्सिक्वेंस हमें यहां देखने को मिलता है। एंड कंज्यूमर पर इसका क्या असर पड़ रहा है उसे भी हमें यहां नहीं भूलना चाहिए, क्योंकि कंपनीज अगर सिर्फ प्रॉफिट की सोचेंगी तो वो इंकरेज होती हैं कि वो ग्रीड बेस्ड प्रोडक्ट्स बनाएं instead of need based products. मान लो आप सुबह जो नाश्ता करते हो उसमें अक्सर ये कंपनीज मार्केट करके आपको कहती हैं कि आपको दूध में ये घोलकर पीना चाहिए, जो कि एक्चुअली में सिर्फ चीनी है सत्तर परसेंट, या फिर ये चीनी से भरे सीरियल्स आपको सुबह खाने चाहिए क्योंकि ये हर कोई खाता है। इससे आपकी हेल्थ पर इंपैक्ट पड़ता है और ऑब्वियसली कंपनी को यहां पर प्रॉफिट मिलता है। लेकिन अगर आप नाश्ते में घर पे बनाया दूध पियोगे या दलिया खाओगे या लस्सी पियोगे सुबह, तो उसमें किसी कंपनी को प्रॉफिट नहीं मिलेगा और ना ही किसी शेयर होल्डर को रिटर्न मिल पाएगा उस चीज। तो अक्सर लोग जाने अनजाने में पैसे इन्वेस्ट करते वक्त ऐसी चीजों को इनकरेज कर देते हैं। इस चीज का एक सिंपल सॉल्यूशन ये है कि थोड़ा सोचकर देखिए, जब आप इन्वेस्ट करने जा रहे हैं Stock Market में तो किस कंपनी में आप इन्वेस्ट कर रहे हैं, उस कंपनी के प्रोडक्ट्स कैसे हैं, उस कंपनी का क्या इंपैक्ट पड़ता है हमारे एनवायरमेंट पर, हमारी सोसाइटी पर और इन जनरल लोगों पर। इन चीजों को थोड़ा ध्यान में रखना चाहिए। अब इसी से ही रिलेटेड अगली प्रॉब्लम आती है कि ज्यादातर लोग जो Stock Market में इन्वेस्ट करते हैं वो हर्ड मेंटेलिटी के पीछे भागते हैं, यानी कि वो खुद से नहीं देखते कि एक कंपनी कैसा परफॉर्म करने लग रही है, कंपनी की क्लोजिंग स्टेटमेंट्स क्या हैं, कंपनी एक्चुअली में करती क्या है। बस वो ये देखते हैं कि मेरे दोस्त ने इस कंपनी में रेकमेंड किया है इन्वेस्ट करने के लिए, या फिर न्यूज पर इस कंपनी की बहुत चर्चा होने लग रही है, सारे इन्वेस्टर्स सब इसी की बात करने लग रहे हैं इस कंपनी की, इसलिए मुझे भी इस कंपनी में जाकर इन्वेस्ट कर देना चाहिए। एक कंपनी को लेकर बज कैसी चल रही है, ये बहुत मैटर करता है एज कंपेयर टू एक कंपनी की एक्चुअली सिचुएशन कैसी है। और ये करने के पीछे एक बड़ा सिंपल रीजन भी है, जितने ज्यादा लोग इस कंपनी में इन्वेस्ट करेंगे उतना ही ज्यादा इस कंपनी का शेयर प्राइस ऊपर जाएगा और उतना ही ज्यादा आप रिटर्न पा सकते हैं अपनी इन्वेस्टमेंट पर। तो एक सेंस में देखा जाए तो Stock Market फैशन की तरह है। फैशन में क्या होता है, मैं वही कपड़े पहनना चाहूंगा जो बाकी सब लोग पहनने लग रहे हैं। आज के दिन ये ट्रेंड चलने लग रहा है। Stock Market में भी ऐसा ही है, मैं वही स्टॉक्स खरीदना चाहूंगा जो बाकी सब लोग खरीदने लग रहे हैं। अगर बाकी सब लोग सेल कर रहे हैं किसी स्टॉक को तो मैं भी सेल कर देता हूं। इसका कॉन्सिक्वेंस क्या होता है कि कंपनीज का जो स्टॉक प्राइस है, शेयर प्राइस है, वो कंपनीज के खुद के काम पर हमेशा डिपेंड नहीं करता है, बल्कि डिपेंड करता है कि कंपनी की इमेज कैसी चल रही है मार्केट में। और इमेज को बनाया और गिराया जा सकता है बड़ी ही आसानी से पीआर मशीनरी का इस्तेमाल करके, एडवर्टीजमेंट्स का इस्तेमाल करके, पेड न्यूज का इस्तेमाल करके और ब्रांड एम्बेसडर्स का इस्तेमाल करके। इन सब से एक साइकोलॉजिकल इंपैक्ट पड़ता है जो कि कंपनी के इवेंचुअली स्टॉक प्राइस को इन्फ्लुएंस कर सकता है। इमेजिन करके देखो, मैंने एक छोटी सी कंपनी के बहुत सारे स्टॉक्स खरीद लिए काफी सस्ते में। अब मैं जाकर न्यूज वालों को पैसे देता हूं, एड्स छपवाता हूं, पीआर मशीनरी से काम करवाता हूं, ट्विटर पर ट्रेंड चलवाता हूं पैसे देकर कि ये कंपनी तो बड़ी बनने वाली है, सब जाकर इसमें इन्वेस्ट करो। बहुत पॉजिटिव पब्लिसिटी करी जाती है जिसकी वजह से और लोग इन्वेस्ट करते हैं और इस कंपनी का स्टॉक प्राइस ऊपर जाता है, मुझे प्रॉफिट मिलता है इतना सारा और मैं अपने स्टॉक्स फिर बेच देता हूं। अचानक से इस कंपनी का फिर स्टॉक प्राइस क्रैश कर जाता है क्योंकि मेजॉरिटी शेयर्स या बहुत सारे शेयर्स मैंने होल्ड कर रखे थे इसके। इस चीज को कहा जाता है दोस्तों pump and dump स्कीम। पहले पंप करो एक स्टॉक प्राइस को ऊपर, और क्योंकि आपके पास एक बहुत बड़ा हिस्सा है इस स्टॉक का, और बाद में इसे बेच दो, डंप कर दो और इसका स्टॉक प्राइस जाएगा नीचे क्रैश करते हुए। अब पता है इंटरेस्टिंग बात क्या है, सेम चीज रिवर्स तरीके से भी करी जा सकती है। मतलब आप Basically दाव लगा सकते हो कि एक कंपनी फ्यूचर में बेकार परफॉर्म करेगी। ऐसे केस में आप shorts खरीद सकते हो अगर आपको लगता है कि एक कंपनी फ्यूचर में बेकार परफॉर्म करने वाली है, और अगर ऐसा एक्चुअली में हो जाता है तो आप इस पर प्रॉफिट कमा सकते हो। लेकिन इमेजिन करके देखिए, जैसा मैंने आपको बताया pump and dump स्कीम चलती है, वैसे ही अगर आप एक ट्रोल आर्मी बिठाओ या पेड मीडिया का इस्तेमाल करो सिस्टमैटिकली किसी कंपनी को बदनाम करने में, इस लेवल तक कि इन्वेस्टर्स उस कंपनी से अपना ट्रस्ट लूज कर जाएं और उसका स्टॉक प्राइस नीचे गिर जाए, तो अगर आपने shorts में इन्वेस्ट किया होगा तो आप इससे प्रॉफिट कमा सकते हो। इस चीज को कहा जाता है short and distort. Basically pump and dump का ऑपोजिट है ये। और इंडिया जैसे देश में जहां व्हाट्सएप पर अफवाहें और फेक न्यूज लिटरली आग की तरह फैलते हैं, आप इमेजिन कर सकते हो ये करना कितना आसान है। इसका भी एक रियल लाइफ एग्जांपल आपको बता देता हूं। सितंबर 2018 में इंफीबीम एवेन्यूज के शेयर्स 73% से नीचे गिर गए जब व्हाट्सएप पर एक मैसेज फैला कि कॉर्पोरेट गवर्नेंस इश्यूज चल रहे थे इस कंपनी में।
9200 करोड़ रुपीस की इन्वेस्टर वेल्थ एक दिन में गायब हो गई जब शेयर्स इतनी तेजी से नीचे गिरे। तो अब यह चीज कंपनी की परफॉर्मेंस का इंडिकेटर नहीं था, लेकिन फिर भी ऐसा हुआ। क्यों? क्योंकि इतनी आसानी से र्यूमर्स फैलते हैं और लोग Basically Stock Market पर हर्ड मेंटालिटी की तरह काम करते हैं। अब ये Pump and dump और short and distort insider trading से अलग है, क्योंकि Insider Trading में जो क्रिमिनल होता है वो इनसाइडर होता है या इनसाइडर का कोई जानने वाला होता है जो जानबूझकर एक्सप्लॉइट करता है किसी इंफॉर्मेशन को। लेकिन इन केसेस में, इन केसेस में तो जो आम जनता है वो हर्ड की तरह एक्ट करती है और उन्हें लगता है कि उन्हें कुछ इनसाइडर इंफॉर्मेशन पता है। जब वो कोई फॉल्स व्हाट्सएप पर र्यूमर देख लेते हैं या कोई भी अफवाहें सुन लेते हैं खबरों में, जिसको देखकर वो एक्शन लेते हैं। और ओवरऑल दोस्तों Stock Market को मैनिपुलेट करने के इतने तरीके हैं इन एस्पेक्ट्स में कि एक 10 घंटे का वीडियो बन जाएगा अगर मैं सब तरीकों को लिस्ट डाउन यहां पर करने लग गया तो। फॉर एग्जाम्पल, किसी कंपनी के अंदर मोल्स प्लांट किए जा सकते हैं जो इनसाइडर इंफॉर्मेशन लीक करे किसी और को। मीडिया हाउसेस को पे किया जा सकता है किसी एक कंपनी को डिफेम करने के लिए। एक बहुत बड़ी कंपनी खुद के ही अलग अलग एस्पेक्ट्स को कंट्रोल कर सकती है, सप्लाई कंट्रोल कर सकती है किसी चीज की, जिससे कि स्टॉक प्राइस कंट्रोल कर पाए और वो खुद इन्वेस्ट करके उन चीजों का प्रॉफिट कमा सकती है। अब इन सारी प्रॉब्लम्स और मैनिपुलेशंस को एक साथ मिक्स करके देखो क्या बवाल मचता है। इमेजिन करो एक कंपनी जो स्टॉक मैनिपुलेशन करती है और प्रॉफिट कमाती है अपना, और क्योंकि लोग Profit motive को ही यहां पर देखते हैं, लोग उसमें इन्वेस्ट करते हैं, और क्योंकि लोगों की हर्ड मेंटालिटी है, अगर कोई एक इंसान उसमें इन्वेस्ट कर रहा है बाकी भी इन्वेस्ट करना चाहेंगे, तो चीजें एक्सपोनेंशियली और बेकार हो जाती हैं। कंपनी और प्रॉफिट कमाती है, स्टॉक प्राइस ऊपर जाता है, लोग और ज्यादा इन्वेस्ट करते हैं उस कंपनी में, और अगर मैनिपुलेशन के बारे में किसी को पता नहीं चला तो कंपनी अल्टीमेटली इससे फायदा निकाल लेती है अपना। लेकिन ऐसी ही चीजों से जाकर इवेंचुअली क्रिएट होते हैं stock market bubbles. Share holders यानी वो लोग जिन्होंने कंपनी में इन्वेस्ट किया है वो आज तक कभी कंपनी के हेडक्वार्टर्स में गए नहीं है, उन्हें कंपनी के बारे में ज्यादा कुछ पता नहीं है परफॉर्मेंस के बारे में, लेकिन जो ऑन ग्राउंड सिचुएशन है वो कहीं ज्यादा खराब होती है किसी कंपनी की। अक्सर कंपनी के अंदर के लोग करप्शन करते हैं, स्कैम कर लेते हैं, पैसे निकाल जाते हैं, और जब ऐसा कोई बबल फूटता है किसी बड़ी कंपनी को लेकर तो पूरा Stock Market क्रैश कर जाता है और अक्सर इकोनॉमिक क्राइसिस भी आ सकती है ऐसी चीज। इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल है 2008 की इकोनॉमिक क्राइसिस जो यूएस हाउसिंग बबल से क्रिएट हुई थी।
National Association of Realtors reported the worst month-to-month drop in existing home sales since they started keeping track in the late 90s.
Not in generations has Wall Street absorbed the number of body blows it took today.
The American financial system is rocked to its foundation as top Wall Street institutions topple under a mountain of debt.
वैसे 2008 की इकोनॉमिक क्राइसिस के बाद लोगों ने अपनी आवाज उठाई थी वॉल स्ट्रीट के अगेंस्ट और प्रोटेस्ट भी किया था। लोगों ने हल्ला मचाया था कि ऐसा कैसे हो सकता है कि Stock Market को ये बड़ी-बड़ी कंपनीज अपने फेवर में मैनिपुलेट करती हैं और नुकसान आम आदमी का होता है, एक आम इन्वेस्टर का होता है। ऊपर से सबसे इरिटेटिंग चीज लोगों को यह भी लगी थी कि सरकार ने बेल आउट किया था इन बड़ी कंपनीज को, इन बड़े बैंक्स को, ऐसी हरकतें करने के बाद भी। एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट, इसी के बाद ही कहा जाता है कि bitcoin का भी इन्वेंशन हुआ एज ए डिसेंट्रलाइज्ड टूल। लोग तंग आ गए थे कि सरकार कितना सेंट्रल कंट्रोल बनाकर रखती है बैंकों पर और economy पर। तो एक ये बड़ी वजह बताई जाती है bitcoin को बनाने के पीछे। bitcoin को किसी भी एक सेंट्रल बैंक या सेंट्रल एजेंसी के द्वारा कंट्रोल नहीं किया जाएगा, ये एक डिसेंट्रलाइज्ड चीज बनी रहेगी और एक ऑल्टरनेटिव फाइनेंशियल सिस्टम क्रिएट करेगी। इस वीडियो में मैंने आपको जो नेगेटिव एस्पेक्ट्स बताए हैं Stock Market के, इनमें से कई चीजें crypto करेंसी के लिए भी वैलिड है। जैसे कि crypto करेंसी में भी बहुत सारी pump and dump schemes देखी गई हैं, जहां पर कोई भी अनजान सा कॉइन लेकर लोग हाइप अप कर देते हैं, ज्यादा शेयर उसका अपने पास रखते हैं, उसका प्राइस बढ़ता है, फिर सारा डंप कर देते हैं और प्रॉफिट ले जाते हैं। और Profit motive और हर्ड मेंटालिटी भी crypto करेंसी में देखने को मिलती है जब लोग इसमें पैसे इन्वेस्ट करते हैं तो। लेकिन एक चीज जरूर है, Insider Trading की बहुत कम गुंजाइश है bitcoin जैसी चीजों में, क्योंकि ये एक डिसेंट्रलाइज चीज है, कोई एक सेंट्रल कंपनी इसे कंट्रोल नहीं कर रही है, कोई सेंट्रल कंपनी इसे उस तरह से मैनिपुलेट नहीं कर सकती जिस तरह से स्टॉक प्राइसेस को मैनिपुलेट किया जाता है। इन सब चीजों के बावजूद भी अब मैं आपको यह नहीं कहूंगा कि आप Stock Market में इन्वेस्ट करना पूरी तरह से बंद कर दो, ऐसा नहीं है। मैं, मैं खुद भी इन्वेस्ट करता हूं, अभी भी करता हूं। बस ये है कि इन चीजों को आपको ध्यान में रखना चाहिए, कॉन्शियस रहना चाहिए इन चीजों के बारे में कि पता हो आपको कि ये सब चीजें होती हैं और कैसे इन्हें अवॉइड किया जा सकता है। सोचो और थोड़े बेटर डिसीजंस लो। वीडियो के एंड में एक फाइनल टिप देना चाहूंगा मैं आपको, चाहे आप crypto करेंसी में इन्वेस्ट कर रहे हो या Stock Market में इन्वेस्ट कर रहे हो, एक चीज का ध्यान रखिए कि कभी भी लोन मत लीजिए इन्वेस्ट करने के लिए। या तो आपके पास इतने पैसे हों ऑलरेडी, सेविंग्स हो आपकी अच्छी खासी, तो उस पैसे को इन्वेस्ट कीजिए, और अगर नहीं है तो मत इन्वेस्ट कीजिए, क्योंकि यही है Stock Market और crypto जैसी चीजों में इन्वेस्ट करने का एक, एक लास्ट बड़ा नेगेटिव एस्पेक्ट। अक्सर लोग लोन लेकर इन्वेस्ट करते हैं, पैसा लूज कर देते हैं, लोन वापस चुका नहीं पाते, Stock Market क्रैश कर जाता है और कई लोग इसके बाद जाकर सुसाइड कर लेते हैं। इसके अलावा जो भी मैंने आपको पॉइंट्स बताए उन्हें ध्यान में रखिए इन्वेस्ट करते हुए। उम्मीद करता हूं आज का वीडियो इंफॉर्मेटिव लगा होगा। पसंद आया नीचे कमेंट्स में लिखकर बताओ और कौन से ऐसे फाइनेंस रिलेटेड टॉपिक्स पर आप वीडियोस देखना चाहोगे। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।